Hello students, welcome to MKH. मैं रूबी सिंगाठिया और आज हम पढ़ने वाले हैं आपका चैप्टर नंबर ट्वेल्थ, जिसको पढ़ करके आप सभी बच्चों को जो स्पेशली राजस्थान के अंदर रहते हैं, सो आप बच्चों को बहुत ही गर्व महसूस होगा अपने राजस्थान के ऊपर। ये चीज़ आपको समझ में आ गई, ठीक है। सो चलिए फिर चैप्टर जो है हमारा चैप्टर नंबर फिफ्टींथ, जिसका नाम है Chittorgarh a glimpse of glory. Glory का मतलब होता है गौरव, ठीक है, और ग्लिम्प्स का मतलब होता है झलक, ठीक है। सो चैप्टर का नाम है चित्तौड़गढ़ गौरव की एक झलक, कि जो चित्तौड़गढ़ है वो एक झलक है, ठीक है। अगर चित्तौड़गढ़ को देखते हैं तो हम सभी गौरवान्वित हो जाते हैं, क्योंकि वो एक झलक दिखाता है इतिहास के उन बहादुर योद्धाओं की। ये चीज़ आपको समझ में आ गई, ठीक है। सो चलिए फिर फटाफट से चैप्टर स्टार्ट करते हैं। बहुत ही मज़ेदार चैप्टर है और आपको सचमुच में गौरव महसूस होगा चित्तौड़गढ़ के ऊपर और डेफिनेटली पूरे राजस्थान के ऊपर, ठीक है, क्योंकि राजस्थान की जो हिस्ट्री रही है, बहादुर योद्धाओं की हिस्ट्री, वो बहुत ही गौरवपूर्ण रही है। ये चीज़ आपको समझ में आ गई, ठीक है। सो चैप्टर का नाम है Chittorgarh a glimpse of glory. Glory का मतलब गौरव और ग्लिम्प्स का मतलब होता है झलक, ठीक है। सो सबसे पहले है have you ever seen a fort. Fort का मतलब होता है दुर्ग या किला। क्या आपने कभी कोई दुर्ग या किला देखा है? तो डेफिनेटली आपने कोई ना कोई दुर्ग या किला देखा ही होगा, क्योंकि राजस्थान में रहते हैं तो हमने कोई ना कोई दुर्ग या किला तो ज़रूर देखा होगा। Do you know Rajasthan is famous for its forts? क्या आप जानते हैं कि राजस्थान अपने दुर्गों के लिए पूरे भारत के अंदर फेमस है, पूरे विश्व के अंदर फेमस है, क्योंकि सबसे ज़्यादा दुर्ग आपको पता है कि कहाँ पर है, राजस्थान के अंदर है। ये चीज़ आपको समझ में आ गई, ठीक है। उसके बाद है for which forts is Rajasthan famous. Rajasthan जो है अपने कौन कौन से किलों के लिए, फोर्ट्स का मतलब किले आपको बता दिया, ठीक है, किले या दुर्ग एक ही बात है। किन किलों या किन दुर्गों के लिए राजस्थान फेमस है? तो आप कह देंगे राजस्थान के अंदर बहुत सारे किले हैं, जैसे कि आमेर का किला है, चित्तौड़गढ़ किला है, नाहरगढ़ किला है, या फिर आप इंग्लिश में अगर कहना चाहें तो आमेर फोर्ट है, जयगढ़ फोर्ट है, नाहरगढ़ फोर्ट है, चित्तौड़गढ़ फोर्ट है, लक्ष्मणगढ़ फोर्ट है, इसके अलावा मंडावा फोर्ट है, इसके अलावा तारागढ़ फोर्ट है, एट्सेट्रा एट्सेट्रा। ये चीज़ आपको समझ में आ गई, ठीक है। सो बहुत सारे फोर्ट्स हैं, ठीक है। Let's read about a fort. चलिए एक दुर्ग के बारे में पढ़ते हैं, विच इज़ कंसिडर्ड, जो कि माना जाता है one of the largest fort in India, जो भारत के सबसे बड़े दुर्गों में से माना जाता है। राजस्थान का है, लेकिन भारत के सबसे बड़े दुर्गों में माना जाता है। तो चलिए चैप्टर स्टार्ट करते हैं। अब ये चैप्टर जो है वो एक लड़की जो है अपनी कहानी सुना रही है, अपनी यात्रा सुना रही है कि वो कैसे चित्तौड़गढ़ गए, उन्होंने क्या क्या किया। ये चीज़ आपको समझ में आ गई। Hello I am Sapna. Hello नमस्कार, मेरा नाम सपना है। A student of class fifth, मैं कक्षा पाँच के एक विद्यार्थी हूँ। चैप्टर कह रहा है, ये चीज़ आपको समझ में आ गई, जिसके द्वारा चैप्टर लिखा गया है, ये चीज़ आपको समझ में आ गई। यानी कि आपको आपकी ही क्लास के एक बच्चे के द्वारा ये कहानी सुनवाई जा रही है, ऐसा ऐसा करके आपको ऐसा फील कराया जा रहा है कि आप जो है बिल्कुल आप, क्योंकि आप भी क्लास फिफ्थ में ना, तो आप ऐसा मान करके पढ़िए कि आप घूमने गए हैं चित्तौड़गढ़ फोर्ट की तरफ। ये चीज़ आपको समझ में आ गई। I live in Kota. Sapna कहती है कि मैं कोटा में रहती हूँ। लास्ट वीक, पिछले सप्ताह, I went to Chittorgarh with my parents. मैं जो है पिछले सप्ताह मेरे पेरेंट्स के साथ जो है कहाँ गई थी, चित्तौड़गढ़ गई थी, अपने माता पिता के साथ चित्तौड़गढ़ गई थी। We visited the world famous fort of Chittorgarh. हमने भ्रमण किया, विजिटेड का मतलब भ्रमण किया। किसका भ्रमण किया, कहाँ घूमने गए, चित्तौड़गढ़ के किले में जो विश्व प्रसिद्ध है। ये चीज़ आपको समझ में आ गई। इट इज़ सिचुएटेड, सिचुएटेड का मतलब स्थित है, ऑन ए हाई हिल, बड़ी सी पहाड़ी पर यह स्थित है। इट इज़ कंसिडर्ड, ये माना जाता है, to be one of the largest forts in India. यह भारत के जो है सबसे जो बड़े दुर्ग हैं उनमें से एक माना जाता है। इट वॉज बिल्ट, बिल्ट का मतलब बनवाया गया था, बाय द मौर्यास, ये मौर्य वंश के द्वारा बनाया गया था। मौर्यास यानी मौर्य वंश, मौर्य वंश के द्वारा बनाया गया था ड्यूरिंग सेवन्थ सेंचुरी, यानी कि जब सातवीं शताब्दी चल रही थी तब ये मौर्य वंश के द्वारा बनाया गया था। It had been the capital, capital का मतलब होता है राजधानी। It had been the capital, यह जो किला है, यह जो चित्तौड़गढ़ है, या यह राजधानी भी रहा था ऑफ मेवाड़, मेवाड़ की राजधानी रहा था फॉर मोर देन 800 ईयर्स, 800 सालों तक ये लगातार मेवाड़ की राजधानी रहा था। ये चीज़ आपको समझ में आ गई। We took the morning train from Kota railway station. हम हम जो है चित्तौड़गढ़ जाने के लिए हमने क्या किया कि कोटा से सुबह जो है ट्रेन पकड़ी चित्तौड़गढ़ के लिए। It took about three hours to reach Chittorgarh. हमें कोटा से चित्तौड़गढ़ पहुंचने में तीन घंटे लग गए। ये चीज़ आपको समझ में आ गई।
आफ्टर हैविंग टी यानी कि चाय पीने के बाद एंड सम स्नैक्स स्नैक्स यानी कि जलपान या कुछ नाश्ता वगैरह लेने के बाद at the Chittorgarh station Chittorgarh station पर हमने कुछ नाश्ता लिया। उसके बाद we took an auto rickshaw हमने एक ऑटो रिक्शा लिया टू रीच द फोर्ट दुर्ग तक पहुँचने के लिए। The road to the fort had many turns यानी कि जो सड़क जो दुर्ग की तरफ़ जाती थी उस पर बहुत सारे मोड़ थे, क्योंकि पहाड़ पर ऊंचाई पर है वो जो दुर्ग है, ठीक है? सो वहाँ तक जाने के लिए बहुत सारे मोड़ खाने पड़ते हैं, ठीक है? We went through the gates namely हम जो है बहुत सारे द्वारों से होकर के गुजरे। कौन कौन से द्वार? द्वारों का नाम था पदन पोल पोल का मतलब होता है द्वार या गेट, ये चीज़ आपको समझ में आ गई। यहाँ पर एक्चुअल में ये जो है ये लिखा गया है पाडन पाडन पोल, भैरव पोल, हनुमान पोल, गणेश पोल, जोड़ला पोल, लक्ष्मण पोल आदि जो हमारे जो एटसेट्रा जो गेट्स थे उनके अंदर से हम होकर के गए। And the main gate named the Ram Pol और लास्ट जो गेट था उसका नाम क्या था? राम पोल था। ये चीज़ आपको समझ में आ गई। We bought tickets to see the museum in the Fateh Prakash palace यानी कि जो फतेह प्रकाश महल है उसके अंदर जो म्यूजियम है, ठीक है, म्यूजियम के अंदर आपको पता है कि बहुत सारा जो सामान है जो बहुत ही दुर्लभ मिलता है, ठीक है, जिसको आप संग म्यूजियम को संग्रहालय भी कहते हैं। सो उसके अंदर उसका संग्रह करके रखा जाता है, जो पुरानी तलवारें हैं, बंदूकें हैं या सामान है तो उनका संग्रह रखा जाता है और म्यूजियम आपने विजिट किया ही होगा। ये चीज़ आपको समझ में आ गई। जो फतेह प्रकाश पैलेस का म्यूजियम है वहाँ पर उस म्यूजियम में घूमने के लिए हमने टिकट्स ली। It had a nice collection, उसके पास बहुत ही सुंदर कलेक्शन यानी कि संग्रह है किसका? ऑफ ओल्ड गन्स, पुरानी बंदूकों का, स्वॉर्ड्स यानी कि तलवारों का, एंड अदर वेपन्स, बाकी के हथियारों का बहुत ही सुंदर वहाँ पर संग्रह किया गया है, ठीक है, क्योंकि संग्रहालय का काम ही यही होता है कि जो पुरानी चीज़ें होती हैं, जो दुर्लभ रूप से मिलती हैं, जो देखने को नहीं मिलती हैं, ठीक है, लोग उनको देखने के लिए बहुत ही उत्साहित होते हैं। ऐसी चीज़ें संग्रहालय में ला करके रखी जाती हैं। We saw the famous Vijay Stambh, हमने प्रख्यात जो विजय स्तंभ है उसको देखा। It was built, इसको बनाया गया था बाय राणा कुंभा, राणा कुंभा ने बनाया था विजय स्तंभ को। After his victory over Muhammad Khilji, Muhammad Khilji पर विजय प्राप्त की थी, तो उस विजय, विक्ट्री का मतलब विजय, ठीक है, उस विजय की याद में जो है उसने ये जो है विजय स्तंभ बनवाया था।
The Sultan of Malwa, Muhammad Khilji जो मालवा के सुल्तान थे, उनको हरा करके जो है राणा कुंभा ने विजय स्तंभ बनवाया था। It has 157 steps to reach the top of this tower. Tower का मतलब है मीनार। इस मीनार के ऊपर चोटी तक पहुँचने के लिए कितनी सीढ़ियाँ चलनी पड़ती है? 157 स्टेप्स यानी कि एक सौ सत्तावन सीढ़ियाँ चढ़नी पड़ती है। A light and a sound show, यहाँ पर सायकाल को लाइट यानी कि रोशनी एंड साउंड यानी कि आवाज़, वहाँ पर रोशनी और आवाज़ शो का एक शो होता है, is held in the evening. शाम को एक प्रदर्शन का आयोजन होता है। ये चीज़ आपको समझ में आ गई, जिसमें प्रकाश की कलाकृतियाँ और आवाज़ों की कई सारी कलाकृतियाँ दिखाई जाती है। There is another tower also, वहाँ पर एक और भी मीनार थी। It is called Kirti Stambh, जिसका नाम था Kirti Stambh. It is dedicated to Bhagwan Adinath the first Jain Tirthankara. ये जो है भगवान आदिनाथ को समर्पित है, यानी कि ये जो हमारा कीर्ति स्तंभ है, ये ये जो बनवाया गया है वहाँ पर एक और मीनार है। यह प्रथम जैन तीर्थकर भगवान आदिनाथ को समर्पित है, यानी कि ये भगवान आदिनाथ की याद में जो है कीर्ति स्तंभ बनवाया गया है। ये चीज़ आपको समझ में आ गई, ठीक है। We visited the Rana Kumbha palace, उसके बाद हम राणा कुंभा महल गए। It reminds us, Rana Kumbha महल जो है वो हमें याद दिलाता है। रिमाइंड्स का मतलब दोबारा याद दिलाता है। The popular story of Panna Dhai, उस विख्यात कहानी की जो किसकी है, पन्ना धाय की। पन्ना धाय की उस जो विख्यात कहानी है उसकी याद दिलाता है। और आपको पता है पन्ना धाय कौन थी, है ना, पता है ना आपको। Panna Dhai the maid of young princess Uday Singh, Uday Singh की सहायता थी, सहायिका थी, ठीक है। जो राजकुमार उदय सिंह थे उनकी सहायिका थी पन्ना धाय। और पन्ना धाय ने आपको पता है कि उदय सिंह की जान बचाने के लिए अपने पुत्र की कुर्बानी देती थी, है ना। एक्चुअल में ऐसा हुआ था कि उदय सिंह को जब उनके जो दुश्मन हैं वो मारना चाहते थे तो पन्ना धाय ने क्या किया कि जहाँ पर उदय सिंह को सुलाया गया था उस पालने में या उस जगह पर पन्ना धाय ने अपने पुत्र को सुला दिया और उदय सिंह को कहीं छुपा दिया, ठीक है। और जब दुश्मन आए तो पन्ना धाय के पुत्र को मार करके चले गए। यानी पन्ना धाय जो थी वो एक ऐसी सहायिका थी उदय सिंह की, यानी कि असल में अगर कहें तो ऐसी माँ थी जिसने उसका पालन पोषण किया था, ठीक है। ऐसी माँ जिसने राजकुमार को जो है पालने के लिए अपने पुत्र की कुर्बानी दे दी थी, ठीक है। क्योंकि राजकुमार जो है अगर वो राजकुमार मारा जाता हो तो वंश की समाप्ति हो जाती, ये चीज़ आपको समझ में आ गया, ठीक है। तो यहाँ पर पन्ना धाई की एक जो पॉपुलर विख्यात कहानी है ये हमें याद दिलाती है। पन्ना धाई कौन थी? The maid of young prince Uday Singh, Uday Singh की सहायिका थी, ठीक है। She sacrificed her son Chandan, उसके पुत्र का नाम क्या था? चंदन। पन्ना धाई के पुत्र का नाम चंदन था। उसने अपने पुत्र चंदन की कुर्बानी दे दी थी to save the life of the young prince Uday Singh. Uday Singh जो राजकुमार थे, छोटे राजकुमार, उनकी जान बचाने के लिए उसने अपने पुत्र की कुर्बानी दे दी थी। नेक्स्ट है, वही जो पैलेस है वो हमें याद कराता है किसके बारे में? मीराबाई। मीराबाई के बारे में याद कराता है। द ग्रेट डिवोटी, डिवोटी का मतलब भक्त, उस महान भक्त की ऑफ भगवान कृष्ण, भगवान कृष्ण की वो महान भक्त थी। Also lived in this palace, वो भी इस महल में रही थी। It is the same palace, ये वही पैलेस है where the beautiful queen Padmini, जहाँ पर एक बहुत ही सुंदर रानी, जो बहुत ही खूबसूरत रानी थी, रानी Padmini, committed johar along with many other womens to see her honour. अपने सम्मान के लिए, अपने आत्म सम्मान के लिए, अपने आत्म सम्मान को बचाए रखने के लिए, अ, रानी पद्मिनी ने सभी महिलाओं से मिलकर के उसी किले में जौहर किया था। आपको पता है कि जब दुश्मन सैनिक जो है वो महल के सभी पुरुषों को बंदी बना लेते थे तो वहाँ की महिलाएँ जो है खुद को आग में धौंस देती थी और इसको जौहर बोला जाता था, यानी वो आग में जो है कूद करके अपनी जान दे देती थी, यानी दुश्मनों के हाथों वो नहीं लगती थी, अपना आत्मसम्मान वो बना करके रखती थी, तो इसको जौहर कहा जाता था। तो रानी पद्मिनी ने इसी महल के अंदर जौहर किया था, ठीक है। देर आर मैनी टेम्पल्स, यहाँ पर बहुत सारे मंदिर भी थे एंड वाटर बॉडीज, बहुत सारे जलकुंड थे, ठीक है। इनसाइड द फोर्ट, दुर्ग के अंदर। We visited the Mirabai मंदिर, हमने मीराबाई मंदिर घूमा, यानी कि उनका भ्र-, उसका मंदिर का भ्रमण किया। द कालिका माता मंदिर, कालिका माता मंदिर का भी भ्रमण किया। एंड तुलजा भगवान मंदिर, तुलजा भगवान मंदिर का भ्रमण किया। We saw the Gaumukh, Gaumukh and some other ponds, हमने गौमुख देखा और इसी के साथ साथ बहुत सारे जो और भी तालाब जिसको पोखर भी कहा जाता है, वो बो-, पोखर जो है हमने बहुत सारे देखे। Chittorgarh fort is the symbol of bravery, Chittorgarh का जो दुर्ग है वो प्रतीक है किसका? ब्रेवरी यानी कि वीरता का, एंड पेट्रियोटिज्म यानी कि देशभक्ति का, of the people of Mewar, Mewar के लोगों की बहादुरी और देशभक्ति का प्रतीक है। They fought against the foreign invaders. Foreign invaders का मतलब होता है जो विक्र-, विदेशी आक्रांता थे, विदेशों से आने वाले जो आक्रमणकारी थे।
वे उनके खिलाफ लड़े टू सेव our motherland, यानी कि अपनी मातृभूमि को बचाने के लिए। We are proud of Chittorgarh, हमें चित्तौड़गढ़ पर गर्व है। And the brave warriors of Mewar, और मेवाड़ के बहादुर योद्धाओं पर गर्व है। ये चीज़ आपको समझ में आ गई। We conclude our trip with dinner at a restaurant near the fort. हमने जो है अपनी यात्रा कंक्लूड यानी कि समाप्ति की, अपनी यात्रा की समाप्ति की किसके साथ? दुर्ग के पास ही एक भोजनालय में हमने खाना खाकर अपनी यात्रा की समाप्ति की। And took the night train to Kota, और रात को कोटा की तरफ जाने वाली ट्रेन पकड़ ली। ये चीज़ आपको समझ में आ गई। तो ये थी सपना की एक ट्रिप, सपना की एक यात्रा जिसमें सपना ने हमें चित्तौड़गढ़ घुमाया है ना। ये चीज़ आपको समझ में आ गई। आपको भी ऐसा लग रहा है ना जैसे कि एक बार चित्तौड़गढ़ की थोड़ी थोड़ी कल्पनाएं आपके दिमाग में बन गई है ना, कि कल्पनाओं के अंदर आप चित्तौड़गढ़ घूम करके आ गए। ठीक है, तो चलिए फिर ग्लोसरी पढ़ते हैं। सिचुएटेड, सिचुएटेड का मतलब होता है कहीं पर स्थित होना। इन ए पर्टिकुलर प्लेस और पोजीशन, किसी पोजीशन में या पर्टिकुलर किसी स्थान पर होना, निश्चित स्थान पर होना। बिल्ड का मतलब होता है मेक या बनाना, ठीक है। कैपिटल, कैपिटल का मतलब होता है राजधानी। A city that is in, that is the centre of government of a country और ए स्टेट। जैसे कि भारत की राजधानी है दिल्ली, तो दिल्ली ही क्यों है राजधानी, यानी कि गवर्नमेंट जो है वो दिल्ली के अंदर होती है। ये चीज़ आपको समझ में आ गई। तो वैसे ही जहाँ पर गवर्नमेंट रहती है, जहाँ पर सेंटर होता है पूरे कंट्री का, तो उसे राजधानी कहा जाता है। म्यूजियम, म्यूजियम का मतलब होता है संग्रहालय, ठीक है। संग्रहालय क्या होता है? A building in which objects of historical importance are kept. Historical मतलब ऐतिहासिक, importance मतलब महत्व, ऐसी चीज़ें जिनका ऐतिहासिक महत्व है, ठीक है, जैसे पुरानी राजा महाराजाओं की बंदूकें, तलवारें, ये सारी की सारी ऐतिहासिक महत्व रखती हैं, तो उनको संग्रह करके रखा जाता है जिस स्थान पर, उसे म्यूजियम कहते हैं, जिस बिल्डिंग के अंदर रखा जाता है। कलेक्शन, कलेक्शन का मतलब होता है संग्रह, एक group of object of one type, यानी कि एक प्रकार की अगर वस्तुएं इकट्ठी कर लें तो हमारे पास एक संग्रह हो जाता है। तो संग्रहालय के अंदर बंदूकों का, तलवारों का, हथियारों का एक बहुत अच्छा संग्रह था, ठीक है। वेपन, वेपन का मतलब क्या होता है? हथियार। तो आप कह देंगे an object such as a knife, यानी चाकू के जैसा, गन बंदूक के जैसा, बॉम्ब यानी कि आपको पता है बम के जैसा, etcetera, that is used for fighting और अटैकिंग समबडी, यानी कि किसी के साथ लड़ने के लिए काम आता है तो उसे हथियार या फिर वेपन कहते हैं। टावर, टावर का मतलब क्या होता है कि एक लंबी सारी मीनार होती है, ए टॉल नैरो बिल्डिंग और पार्ट ऑफ ए बिल्डिंग, यानी कि एक बिल्डिंग है उसका ऊंचा स्थान, एक बिल्डिंग है उसका सबसे ऊंचे वाला स्थान, या फिर आप ये कह सकते हो कि कोई मीनार जो होती है उसे ही हम स्तंभ कहते हैं, ठीक है। ये हो सकता है किसी बिल्डिंग के ऊपर बना हुआ हो या फिर हो सकता है अलग से बना हुआ हो, ठीक है। उसके बाद है डेडिकेटेड। डेडिकेटेड का मतलब होता है समर्पित, devoted to a particular subject, task और ए पर्पस, किसी चीज़ के लिए समर्पित होना, ठीक है।
सेक्रीफाइस्ड, सेक्रीफाइस का मतलब होता है कुर्बानी दे देना, बलिदान दे देना, ठीक है। So give up something valuable, यानी कुछ भी मूल्यवान दे देना, in order to help another person, किसी दूसरे व्यक्ति की सहायता के लिए अपना कोई चीज़ जो बहुत ही मूल्यवान है वो दाव पर लगा देना, इसे बलिदान कहते हैं, ठीक है। उसके बाद है डिवोटी। डिवोटी मतलब भक्त। मीराबाई के बारे में आया था कि वो डिवोटी थी भगवान कृष्णा की, तो आप कह देंगे अ वेरी रिलीजियस पर्सन, ऐसा जो भक्ति करता है बहुत ही ज़्यादा, who belongs to a particular group, जो कि एक विशेष ग्रुप के अंदर आता है तो उसे भक्त कहा जाता है। ऑनर, ऑनर का मतलब रिस्पेक्ट, सम्मान, ठीक है। Patriotism, love of one's country, यानी देशभक्ति, देश के लिए प्यार जो है उसे ही क्या बोला जाता है, पैट्रियोटिज्म, ठीक है। उसके बाद चलते हैं ट्रू फॉल्स की तरफ। राइट टी फॉर, सॉरी, इससे पहले भी जो है हमारी, uh, कुछ एक्टिविटी है। सो दो हमारे क्वेश्चन है, choose the correct alternative. First question है how many gates are there to reach inside Chittorgarh fort, यानी चित्तौड़गढ़ फोर्ट के अंदर जाने के लिए कितने गेट थे। तो फटाफट से पीछे जाइए और चैप्टर, अ, के अंदर आपने देखे कि गेट कितने थे, तो गेट आप अगर गिनेंगे तो आपको सात गेट दिखाई देंगे, ठीक है। सो इसका करेक्ट है सेवन, सी ऑप्शन इसका सही है, ठीक है। उसके बाद है who built the Vijay Stambh. Vijay Stambh को किसने बनवाया था, तो आपने देखा था कि राणा कुंभा ने बनवाया था, ठीक है, खिलजी को पराजित करके। तो आप कह देंगे कि इसका ऑप्शन सही हो जाएगा बी ऑप्शन, ठीक है। उसके बाद है write T for true and F for false statement. True के लिए टी लिखो और फॉल्स के लिए एफ लिखो, ठीक है। सो फर्स्ट है Sapna visited Kumbhalgarh fort. Sapna Kumbhalgarh fort घूमने गई थी क्या? तो गलत, चित्तौड़गढ़ फोर्ट घूमने गई थी, तो ये फॉल्स हो गया, एफ लगा दीजिए। उसके बाद है Ganesh Pol is the main gate to enter Chittorgarh fort. Chittorgarh fort के अंदर जाने के लिए जो मेन जो गेट है वो गणेश, अ, गणेश पोल है क्या? तो आप कहेंगे नहीं, गणेश पोल तो नहीं है, वो तो राम पोल है, ठीक है, तो ये फॉल्स हो जाएगा। उसके बाद है Kirti Stambh was built by Rana Kumbha. Kirti Stambh को राणा कुंभा के द्वारा बनाया गया, तो ये भी गलत हो जाएगा, ठीक है, ये भी फॉल्स है। फोर्थ है Mirabai was a great devotee of Bhagwan Krishna, ये सही है, ठीक है, मीराबाई भगवान कृष्णा की भक्त थी, ठीक है, बहुत अच्छी और बड़ी भक्त थी, ठीक है। उसके बाद क्वेश्चन आंसर्स की तरफ चलते हैं। हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है who built Chittorgarh fort. Chittorgarh दुर्ग किसने बनवाया? तो आप कह देंगे Chittorgarh fort was build by Mauryas, Maurya वंश के द्वारा बनाया गया था, मौर्य वंश के राजाओं द्वारा बनाया गया था, ठीक है। उसके बाद है question number second, what did Sapna and her parents see in the museum. Museum में उन्होंने क्या देखा? तो आप कह देंगे Sapna and her parents saw a nice collection of old guns, swords and other weapons in the museum. Guns यानी कि बंदूकें, स्वॉर्ड्स यानी कि तलवारें और अदर वेपन्स यानी कि बहुत सारे और भी हथियार उन्होंने म्यूजियम के अंदर देखे। ये चीज़ आपको समझ में आ गई।
Now the third question is why did Rana Kumbha build the Vijay Stambh? Rana Kumbha ने विजय स्तंभ किस लिए बनवाया था? तो आप कह देंगे कि जब उन्होंने Rana Kumbha built the Vijay Stambh on the occasion of his victory over Mahmud Khilji the Sultan of Malwa. Malwa के जो सुल्तान थे मोहम्मद खिलजी, उनको हरा करके उनकी, उन पर जो विजय प्राप्त की, तो विजय प्राप्त की खुशी के अवसर पर उन्होंने विजय स्तंभ बनवाया था। ये चीज़ आपको समझ में आ गई। Now the last question is how did Panna Dhai save the life of the young prince Uday Singh? Panna Dhai ने उदय सिंह की जान कैसे बचाई? अपने पुत्र चंदन की जान की सेक्रीफाइस दे करके, उसकी बलिदान दे करके। तो आप कह देंगे Panna Dhai saved the life of the young prince Uday Singh by sacrificing her son Chandan. ये चीज़ आपको समझ में आ गई। तो ये हुआ आपका चैप्टर कंप्लीट। बहुत ही गौरवान्वित महसूस आपको हो रहा होगा क्योंकि वास्तव में चैप्टर जो है वो बहुत ही अच्छा था। ठीक है, सो आज की क्लास यहीं कंप्लीट करते हैं, मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में। तब तक के लिए all the best for your self studies.